ओम शांति। आज का हमारा विषय है संपूर्ण पवित्रता। इस विषय के प्रथम भाग में हम लेंगे मानसिक पवित्रता, अर्थात मन की पवित्रता। भगवान कहते हैं कि अगर दिन भर में स्वीट साइलेंस का और अतीन्द्रिय सुख का अनुभव नहीं होता तो इसका कारण ये है कि पवित्रता का फाउंडेशन कमजोर है। पवित्रता को सुख शांति की जननी कहा गया है, लेकिन केवल ब्रह्मचर्य ही पवित्रता नहीं है। पवित्रता की परिभाषा बड़ी गुह्य है। आज के समय में जो लोग पवित्रता का पालन करते हैं वो भी बधाई के पात्र हैं। बाबा उन आत्माओं की भी बड़ी महिमा करते हैं, लेकिन बाबा कहते हैं कि मुझे आप बच्चों को संपन्न और संपूर्ण बनाना है, इसलिए पवित्रता की सूक्ष्म परिभाषा को समझना अति आवश्यक है। उस परिभाषा के अनुसार संपूर्ण पवित्रता अर्थात मन की, वाणी की, कर्म की और स्वप्न की भी पवित्रता। अगर स्वप्न में भी ब्रह्मचर्य का खंडन होता है या क्रोध आता है, आवेश आता है, ईर्ष्या आती है, तो ये भी पवित्रता नहीं है। विचार कीजिए, अगर स्वप्न में खंडन होने पर भी दोष लगता है तो कर्म में आने पर कितना दोष लगता होगा। इसलिए खंडित मूर्ति की पूजा नहीं होती। ऐसी मूर्तियों को म्यूजियम में रखा जाता है जहाँ भक्त नहीं आते हैं। हाँ, ये कहा जाता है कि ये मूर्ति बहुत पुरानी है। वास्तव में भक्ति मार्ग में उसका अंग भंग दिखा दिया है। संगम युग में ये इस बात का प्रतीक है कि चारों में से कोई एक प्रकार की पवित्रता की कमी रही। भगवान कहते हैं पवित्रता अर्थात संपूर्ण वैष्णव। जैसे वैष्णव लोग अशुद्ध चीज को देखते भी नहीं हैं, छूते भी नहीं हैं, प्रयोग भी नहीं करते हैं, उनकी है स्थूल पवित्रता और आपकी है सूक्ष्म पवित्रता। अर्थात मन से किसी भी अशुद्ध चीज को न छूना, न उसका संकल्प करना, न बार बार उसकी स्मृति में आना।
भगवान कहते हैं अगर वृत्ति चंचल होती है तो ये भी अपवित्रता है। अपवित्रता का सूक्ष्म रूप है मन में वृत्ति में अपवित्र विचार आना, फिर वो दृष्टि में और कृति में आ जाते हैं। तो जो मूल है वृत्ति, अगर वृत्ति में चंचलता आ गई तो भी रजिस्टर पर दाग लग जाता है। इसलिए वृत्ति भी एकदम शुद्ध, स्वच्छ और क्लीन हो। फिर भगवान कहते हैं संपूर्ण पवित्रता की जो पर्सनैलिटी है वो संसार की सर्वोच्च पर्सनैलिटी है। ऐसी पर्सनैलिटी वाली आत्मा की आंख किसी भी चीज में डूबती नहीं है, वो अंदर से तृप्त होता है, भरपूर होता है, संतुष्ट होता है। ये ऐसे क्यों, ये वैसे क्यों, इसको ऐसे होना चाहिए, इसको वैसे होना चाहिए, ये विचार पवित्रता की पर्सनैलिटी वाली आत्मा में नहीं आते हैं। और ना ही वो किसी के पार्ट को देख करके ऐसे संकल्प करता है कि इसको ऐसा पार्ट क्यों मिला, मुझे क्यों नहीं मिला, इसकी इतनी प्राप्ति क्यों, मुझे क्यों नहीं। वो आत्मा अंदर से इतनी तृप्त होती है कि वो हर बात को देख करके संतुष्ट, प्रसन्न, निश्चिंत और सदा हल्की रहती है। प्यारे बाबा ने चार प्रकार की जो रूहानी पर्सनैलिटी बताई है उसका वर्णन करते हुए कहा है कि आप बच्चों की पूरे कल्प में पवित्रता की पर्सनैलिटी सबसे ऊंची है। उसमें बाबा ने सबसे पहले अनादिकाल को याद करते हुए कहा कि अनादिकाल में आप आत्माएं जब परम धाम में थी तो बाकी आत्माओं की तरह आप भी चमक रही थी, लेकिन आपकी चमक सबसे अलग प्रकार की थी, सबसे अधिक थी, आप बाप के सबसे अधिक समीप थी। तो अनादिकाल में परमपिता परमात्मा शिव जो पवित्रता के सागर है, उनकी समीपता और आत्मा की सर्वोच्च चमक, ये हमारी पर्सनैलिटी थी। फिर बाबा ने कहा आदि काल में यानी कि सतयुग में, सतयुग की आपकी जो पवित्रता की पर्सनैलिटी है वो दुनिया में किसी की भी नहीं है, क्योंकि उस काल में प्रकृति आपकी दासी थी।
आप माया जीत, प्रकृति जीत और सब प्रकार की अंदर की वृत्तियां जीत थे, कर्मेंद्रियां जीत थे। आप सर्व दिव्य गुणों से विभूषित और सब प्रकार की स्वच्छता, पवित्रता का प्रतीक स्वर्ण मुकुट और प्रकाश का ताज आपके चेहरे पर था। आप विश्व महाराजन, विश्व महारानी के रूप में प्रजा के द्वारा माननीय, पूजनीय थे। तो ये आदिकाल की पवित्रता थी। फिर भगवान कहते हैं मध्य काल में जब आपकी यादगारें पूजी जाने लगी, जब आपके मंदिर बने, तो मंदिर भी कितने भव्य और विशाल बने। किसी भी धर्म पिता, महात्मा, संन्यासी, गुरु की इस प्रकार से पूजा नहीं होती, ना इतने विशाल मंदिर बनते। आपके मंदिर भी विशाल और मूर्ति भी बड़ी भव्य, और मूर्ति का श्रृंगार भी कितना भव्य, छत्र, मुकुट, सिंहासन, स्वर्ण जड़ित अनेक प्रकार की चीजें आपके मंदिर की शोभा बढ़ाती थी। पुजारी भी जब आपकी पूजा के लिए आता था तो बड़ी शुद्धि से आपकी मूर्ति को छूता था। पूजा के लिए विधि विधान, फिर शयन की पूजा, प्रातः उठने की पूजा, दातुन करने की पूजा, खेलने की पूजा, आपके तो हर कर्म की पूजा होती है। भक्तों की कितनी लंबी लंबी कतारें आपके समक्ष, आपके दिव्य नेत्रों से प्रेम और शक्ति प्राप्त करते हैं। कितनी श्रद्धा भाव से आपको मामा कह करके आपके आगे नतमस्तक होते हैं। आपने जो सातों गुणों की साधना की, वो आपकी मूर्ति से द्वापर युग और कलयुग में भक्तों को प्राप्त होती है, वो तृप्त होती हैं, उन्हें खुशी मिलती है। तो आपकी पवित्रता के बल से दो युगों तक आप पूजे जाते हो। ये भी आपकी बहुत बड़ी महानता है, सबसे अलग प्रकार की आपकी पूजा है। और फिर वर्तमान संगम युग में आप ब्रह्मा मुख वंशावली ब्राह्मण हैं, कल्प वृक्ष की जड़ों में बैठ करके आप मम्मा और बाबा के साथ साधना कर रही हैं। आपकी पवित्रता का बल इस संपूर्ण वृक्ष को मिल रहा है और आपकी पवित्रता के बल से नई दुनिया की कोमल कोमल कलमें फूट रही हैं।
आप वर्तमान समय ब्राह्मण हैं और आप ब्राह्मणों के नाम से लौकिक दुनिया के ब्राह्मण भी अपनी आजीविका चलाते हैं, तो इस अंतिम जन्म में भी आप ब्राह्मण के रूप में विशेष माननीय और पूजनीय हैं। इसलिए भगवान कहते हैं कि हर समय याद रखो कि मैं पवित्रता की देवी हूँ। कोई भी आपको देखे तो आपसे पवित्रता के वाइब्रेशन महसूस करे। जैसे यज्ञ की स्थापना के आरंभ में जब दादियां सेवा पर निकली तो सब उनको कहते थे देवियां आई, देवियां आई। कोई ये नहीं कहता था बहनें आई, माताएं आई। तो आपको देख करके भी सबके मन में ये भाव पैदा हो कि ये देवियां हैं, ये पूजनीय हैं। कई बार कई कहती हैं कि हमारी वृत्ति तो शुद्ध है, लेकिन सामने वाले की वृत्ति शुद्ध नहीं थी। लेकिन भगवान कहते हैं अगर सूर्य के सामने अंधकार आए तो सूर्य उसे भी प्रकाश में बदल देता है। अगर पवित्रता के सूर्य के सामने अपवित्रता की वृत्ति आए तो पवित्रता का सूर्य उसे भी पवित्रता में बदल सकता है। इसलिए पवित्रता के सूर्य बनकर के रहो, यही है संपूर्ण पवित्रता की परिभाषा। ओम शांति।